लाँ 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 तो हेलो दोस्तों आप लोग का मेरे नए वीडियों बहुत बहुत स्वागत है मैं उभासकर आपका दोस्त तो दोस्तों ये है बनारस का मड़ी करनी का घाठ तो दोस्तों ये है बनारस का बहुत ही प्रसिद समसान घाट जहां पर चीता किया कभी नहीं बुजिती जहां हर रोज 2.500 चीताएं जलती है ये बनारस का बहुत ही प्राचीन समसान घाट है ऐसा मानना है कि माता परवती गंगा में इश्णान कर रही थी तो नहाते समय उनके कान का कुंडल यहाँ पर गिर गया था गंगानदी में तो इसके वज़े से इसका नाम पड़ा मरी करनी का घाट मरी करनी का घाट का एक लंबा इतियास है जो सदियों पुराना है इसका उलेक प्राचिन हिंदी ग्रंतों में मिलता है ऐसा मानना है कि इस घाट पर जिसका अंतिम संसकार किया जाता है वो सिधा मोक्ष की प्राप्ती करता है कई पीडियों से ये हिंदों के लिए एक महत्तोपून समसान घाट है ऐसा मानना जाता है कि माता पारवत्ती का स्राफ है इस घाट पे कोई भी ऐसा दिन नहीं जाएगा जिस दिन चीता न जले तो बहुत दूर दूर से लोग आते हैं अपने पुरोजों का यहाँ परदास अंसकार करने के लिए यह बनारस सहर का सबसे पवित्र घाट है तो दोस्तो मड़ी करनी का घाट भारत का ही नहीं पूरे विश्व का सबसे बड़ा महा समसान घाट है अगर आप कभी भी बनारस घूमने आते हैं और आपकी रूची इतियास में है तो एक बार जरूर मड़ी करनी का घूमने आए तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिन